Ranawat Diet में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। ताकत, शक्ति, ऊर्जा, ये आप जानते ही होंगे। कुछ लोग ताकतवर होते हैं, ऊर्जावान होते हैं, शक्ति होती है, पर कुछ खोई हुई ऊर्जा वाले होते हैं, निर्बल होते हैं, दुर्बल होते हैं। क्यों? आपकी ताकत कैसी है आपको पता है? आप जल्दी थक जाते हैं, बार बार बीमार पड़ते हैं, आपको घबराहट, बेचैनी होना, पेट खराब रहना, खाया पिया अंग नहीं लगना, मन की एकाग्रता की कमी, सर्दी जुकाम और अन्य वायरस से पीड़ित होने की संभावनाएँ बढ़ जाती हैं क्योंकि आप कमज़ोर हैं। ये सब जानने से पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें। मैं डॉक्टर रघुनाथ सिंह राणावत, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ कि खोई हुई ताकत कैसे प्राप्त करें, ताकतवर कैसे बने, हमारी इम्यूनिटी सिस्टम कैसे मजबूत करें ताकि बीमार नहीं पड़ें। कुछ लोग बार बार बीमार हो जाते हैं क्योंकि ऊर्जा की कमी, ताकत की कमी होना एक कुपोषण का शिकार होना माना जाता है। पोषण एक ऐसा होना चाहिए कि कुपोषण नहीं हो, आहार पोषण ऐसा हो जो इम्यूनिटी सिस्टम को इम्यूनिटी सिस्टम को आपको बढ़ाने में मदद कर दे, ऊर्जा दे, ताकत दे, शक्ति दे, उल्लास, उमंग, हर्ष महसूस हो। जो आज आप मेरे पीछे अंग्रेजी दवाएँ देख रहे हैं, वो खाने से ताकत नहीं आएगी, शक्ति नहीं आती है, उसके साइड इफ़ेक्ट है। ताकत आएगी इन अंग्रेजी दवाओं से कभी भी नहीं। जो लोग दिमाग में ये होता है कि हम विटामिन के कैप्सूल वगैरह वगैरह कुछ खा लें जिससे ताकत आएगी, पर संभव नहीं है। इसके लिए आपको दैनिक कार्य के लिए जितनी ऊर्जा की आवश्यकता है उतनी ऊर्जा का एक संतुलित आहार से ही आप वो ताकत ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। जैसे खाने के अंदर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा मिलता है, जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट अजानों अनाजों से ही मिलता है, दालों से, अनाजों से हमें high protein, carbohydrate, iron, calcium, magnesium, मांस, मछली, मछली, अंडा, इससे प्रोटीन वगैरह हमें मिलते हैं। तो आपको ये चीज़ें खाना ज़रूरी है और सबके लिए बॉडी वेट और कार्यभार के अनुसार होता है। विटामिन सी युक्त खाद्य पदार्थ जो हमारी प्रतिरोध क्षमता बढ़ाती है, हमारी सुरक्षा करती है, उन सभी ये विटामिन सी बीमारियों और वायरस से लड़ने के लिए एक शक्ति देती है, उसकी भूमिका अच्छी रहती है विटामिन सी की। और इसलिए सभी प्रकार के जो विटामिन होते हैं वो हमें फलों से ही प्राप्त होते हैं। हमें एक फल रोज़ अवश्य खाना चाहिए। आहार में फाइबर की भी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। संपूर्ण शरीर में रक्त संचार, संचरण जो होता है रक्त का, वो अच्छा काम करता है फाइबर, और कब्ज को भी मिटाता है। फाइबर का सबसे बढ़िया काम है कब्ज का मिटाना। इसलिए आपको एक संतुलित आहार की व्यवस्था करनी ज़रूरी होगी, लेना होगा। और भारतीय गर्म मसाले हैं ना, वो भी बड़े शक्तिवर्धक हैं, होते हैं, ताकत देते हैं, तनाव रहित करते हैं आपको। और उसके साथ में आपको सकारात्मक सोच रखनी होगी, जिससे आपके लिए आप अच्छा जीवन जी सकें। संतुलित आहार अगर आप नहीं ले सकते हैं तो किसी डाइटिशियन से अवश्य अपनी एक डाइट चार्ट बनानी चाहिए, ताकि आप निरोगी काया, स्वस्थ जीवन आसानी से जी सकते हैं। इस प्रकार से अगर आप संतुलित आहार लेंगे तो आप में ताकत आएगी, खोया हुआ स्वास्थ्य आप वापस प्राप्त कर सकते हैं। मिलते हैं नए अपडेट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।